साथियों आज की इस कलास में हम बात करेंगे कच्छा 10 की NCRT गडित इक्सरसाइज 12.3 यानि आपका चैप्टर नंबर 12 का लाश्ट इक्सरसाइज है कुश्चन नंबर 15 इस इक्सरसाइज में टोटल 16 कुश्चन है तो 15 नंबर मैं बता रहा हूं 16 नंबर आप होमवर कर लेना ठीक है चलो पहले देखो ध्यान से इस स्क्रीन पर आपको कुश्चन दिख रहा है करा कि आकरती 12.33 में ABC त्रिज्या 14 फिंटी मिटर वाले एक बृत्त का चतुर्थांस है तथा बीसी को ब्यास मान कर एक अर्ध बृत यानि सेमी सरकल थीचा गया है तो च्छायांकित भाग का एरिया गयाद के जिए आपको सेड़ेड रीजन का क्या करना है एरिया फाइंड करना है आईए मैं आपको इस कुश्चन को रियल में दिखाता हूं इसका चेरा क्या है देख कर इसमें हम ऐसे चार भाग कर दें सरकल में समझ रहे हो यह सभी क्या है क्वाड्रेंट है यह आपका फइस्ट क्वाड्रेंट है यह सिकेंड क्वाड्रेंट है यह थार्ड क्वाड्रेंट है इन्हें चतुर्थांस बोलते हैं ठीक है तो जो आपका यह है थोड़ा बड़ बचा एक चतुर्थांस बचा है बृत का ठीक है बाबू और इसको हम ऐसे मिला दिये तो यह तिर्भूज बन गया आपका और यह आपका क्या बन गया सेग्मेंट बन गया यानी ब्रित्खंड बन गया है ना यहीं तो बोलेंगे ओके तो आप समझो वैसे यह है यह भी एक ब्रित्थ के किसी एक भाग का टुकड़ा है समझो कुश्चन में क्या कहता एक बार फिर से देख लो फिर मैं सलूशन पर चलता हूं इस त्रीज्चा चाउदा फेंटी मिटर वाले एक ब्रित्थ के चतुर्थांस थिक यानि इसकी तरीज्चा चव्डाफेंटी मिटर है जो सरकल थी उसका क्या यह 14 cm है यह भी 14 cm है भाई अगर ऐसे ब्रित्थ था अगर यह काटा गया तो यहां पर यह त्रिज्चा ही तो grâce इसको वढ़ाए इसको आएसे बढ़ाएं इसको ऐसे बृत्न को फिर से बना ले से एक आड़र तो यह तो इसमें यह ऐसे ड्याजए रेडियों से ऊके आप में इस सेडों कि अरियां फॉइंट के ना टॉर रंग गया है जिसमें डाट डाट दिखरा है उसको निकालने के लिए क्या करोंगे पता आपको पहले आप े में अयरिया आप सेगमेंट निकालोगे यानि पहले अगर आपको कि यह चीज़ पता चल जाएं यह यह तब क्या करोग तो आपको तो जो जो लिखा है उसको मत लिखना होई देखें साथी हो आप जो उपर लिखा इसे चरह ध्यान से देखिए जो अभी तक लिखा था आपको उसको नहीं लिखना था बिल्कुल ठीक है बृत्त खंड का चेत्रफल बराबर अभी तक यहां कुछ और लिखा था ध्यान दीजिए वैसे वास्तों में तो हमें यह सेड़र रिजन निकालना है लेकिन निकले का कैसे जब हम पूरा पूरा इसका अगर हम छेत्रफल पाजाएं पहले तो यह मतलब समझो कि जो बीसी है इसको बेस मान करके एक अर्धवरित खींचा गया यह कहा गया ना कुश्चन में इसको बेस मान करके एक अर्धवरित खींचा गया है और हमें इसका एरिया फाइंड करनी है तो क्या करेंगे पहले अगर हमें इसका एरिया मिल जाए इसका मिल जाए तो हम टोटल में से क्या करें इसको घटा दे ना तिर बुश्य को घटा दे उस में से ना इसका निकाल के तो हमने मिल जाएगा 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 ना चलो देखो कैसे वहले तो हम यह निकाल लेते है यह हम ये निकालने यहां मैंने प्योंधरखा से भृत खान्ड का पहीं नत प्रित्ध के स्टों चयत्रफल मीनस ट्रैंगल यहीं कुण कि? सब्सक्रांब सुथांस मतलब जान रहो कि जो चेतरफल होगा उसका एक नगी यह बाटा चार भागए यह एक बटा चार और बिद्ट का चेतरफल याँनी पाई यार स्कौयर माइनस दीए सी का छेतरफल दीए सी यह भी एक संकोंड बन रहा है आप सब इन्टु यह आर कमान 14 माइनस वन अपान टू एसी देखो 14 दिया है और एबी 14 दिया है देखो बाबु यह कड जाएगा आपका दो से इसको काटोगे दो दूना चार दो से काटोगे 11 11 का 14 में गुड़ा करोगे कर लो चाहे तो 11 14 का मल्टीपल करोगे 154 आएगा नहीं तो ल चवुदाएकम 14 एक पंदरा माइनस नाइंटी एट में 56 सेंटीमीटर स्कॉयर यह क्या आया आए आपका यह आया इदना 56 सेंटीमीटर स्कॉयर याद रखना अब हम लाइस्ट फाइनल में चलेंगे क्या करेंगी लिखो लिखो चायंकित भाग का चेत्रफल बराबर तो भूज का छेत्रफल घटा देंगे तो जो आएगा वह आपका सेड़ेट रीजन हो जाएगा ठीक है समझ रहे हो इसको लिख लिए चलिए आगे लिखते हैं लिखिए इसको जल्दी करिए लिखे साथियों अब इसमें आपको कुछ समझना है वो क्या है ध्यान दीजिए अब हमें अगर इस छायंकित भाग का एरिया निकालना है तो हमें तिर्बूज का छेत्रफल और क्या यह मिलना चाहिए था यह तो मैंने निकाल लिए 56 वीच वाला भाग उसमें से क्या करेंगे टोटल निकाल करके उसमें से घटा देंगे आपका छायंकित पाटा जाएग लेकिन उसको लिखने के पहले साथी ओं एक चीज़ और ध्यान दीजिए वहमें बीसी अभी पता नहीं है तो पहले हम बीसी निकाल लेते क्योंकि इसका भी काम लगेगा नहीं तो आप आगे नहीं कर पाओगे लिखो पहले बीसी निकाल लेते हैं लिखो मैं अर्द बित्त में को अर्द बृत में लिखो नर खूकर क्रायर को 9 7 ranch डिमाटर कैसे ये पहले ये बता मुझे यह बड़े अर्द बृत कि तिरिज्जाए घूंकि जो आर्द बृत था आपका जहां फ्क proxy यह तो फين दो यहीं तो हमें दृत करना है यह सेवन नहीं इसको आप कुछ भी मानलो कुश्चन मार्क मानलो चाहिए ठीक है यह क्या है हमें कैप्टल आर फाइंड करना है यानि हमें यह इसका आधा फाइंड करना है है ओके सुनो समझो कैसे देखो दिछ दूई नीचे भड़े अद्थवर्त की तरिश्जया है तिर्भूज न में लिखो तेरवूज बडिये कुंए तैंक रहिता गोरस परमिये से में या नोटना पर मीऩ छॉक कशले साधा वार कॉस संदिंस क्या हो जाएगा लगा दो आई करण का स्क्वाइर एक्वल आधार का स्क्वाइर धन लंब का स्क्वाइर यानि बी सी का स्क्वाइर एक्वल एवी स्क्वाइर धन एसी स्क्वाइर यह दोनों 14 दिया है कितना दिया बाबू 14 14 दिया है यह 14 का अगर आप स्क्वाइर कर दोगे तो कितना हूं तुम्हें काम करो यह बीसी स्क्वायर है ना कि यहां पर इसक्वायर ना लगाओ तो इधर फाइड क्या होगा वर्गमूल आ जाएगा कि भगमूल लगा लेता हूं आप यहां थोड़ा समझ ना इसमें वर्गमूल के अंदर बाभी हम सब्सक्राइब कौमन ले इसके बोलो देने नहीं कोई डाउट नहींना अगर हम इसमें 14 का स्कॉयर कॉमन क्वाइर कॉमन ले ले लेए सोचो इसकी जगा पर यह यहनी हम क्या सकते हैं अगर इसक्वायर है तो यह सिर्फ 14 आएगा बाहर सिर्फ 14 आएगा ना अंदर में जुड़ जाएगा दो आएगा यह नि हम कह सकते हैं कि बराबर कितना आया इतना आ इसे काम कर सकते हो वह क्या जानते हो फरका पर में करना करते हैं इसे अंडर रूट टू से भाग दे दो लिखो तृजय बराबर कि ए अinen आठ यह पूरा पूरा व्या साय आ अचतना इसका आधा इसका अधा इक्वाज शे डावड़ इन टू यानि आप कह सकते हैं से बन और आन्डर रूट टू एक याद रखना इतना वो गया डन को दिक्कत नहीं जहलो कि अब क्या करोंगे अर्दवरित का सथ पर नीकालोगे ठीक है अर्दवत के लुकर यह इस का छेत्रफल इक्वल हाफ और पाई आर इसक्वाइर याद रखना आर को कैप्टर लगा होगे क्योंकि अभी आर एक जगा और भी उजो रहा था है ना ओके चलो तो भाई सहाब रख दो वन अपान टू इन्टू पाई की बैलू ट्वंटी टू अपान सेवन इन्टू आर कम 14 रखो कि इसमें कोई डाउट नहीं हाँ इसमें डाउट है हम अगर अर्ध बृत का छेत्रफल निकाल रहे हैं तो हमारा जो रेडियस है वो तो यह आया ना बाबू कि भाई सहाब हम इसका एरिया निकाल रहे हैं इसका जो इधर आधा वाला बृत है अगर इसे मैं पूरा से सेबन कणाओ सकता है यहार नियुदो भात्रा नियुक्त जाएगा इसका अपशस में Here, का लेवन इन दू इसका मल्टीपल होगा दो होगा और यह आपका एक साथ बचला सिर्फ और सिर्फ साथ यानि चौदा बचेगा है न यानि दो गुड़े साथ कर सकते हो तो यह 154 सेंटीमीटर स्कॉयर आएगा ठीक है अब लिखो चाय अंकित भाग का चेतरफल बराबर लेखलो आर्दब्रित का चेतरफल माइनस त्रिजम्द का चेतरफल तो देखो लिए आगया आपका आर्धबृत वाला 154 त्रिजल्खंड वाला भी 56 आया था इसको आपस में सब्ट्रेक कर दो, आप तो 98 आएगा, कितना आएगा, 98 सेंटीमिटर का स्कॉयर, और यही आपका हो जाएगा, सेड़ेड रीजन, इसमें किसी को एनी डाउट तो बताओ, निसंकोच कमेंट करो, मैं स्क्रीन पूरा दिखा रहा हूं, लिखते जाओ, मैं इध क्लास 13 चलेगा, अगली क्लास से, कुछ भी कहना है, कमेंट करके बताइए, मैं इधर उधर डो लिख रहा हूं, जिससे किसी बच्चा का कोई वर्ड छुपे नहीं और लिख सके, ठीक है, तो बाबु मिलते हैं फिर, अगली क्लास में, बहुत बहुत थैंक्यू, अगला च क्लास का समय साम साथ बजे से PVR स्टडी लहाबा चैनल पर, थैंक्यू,